स्टूडेंट्स वेलकम बैक टू मैं चानल आएम शिफाली अगरवाल तो आज हम करने वाले हैं क्लास 9 इंगलिश विहाइव बुक की पोयम सेकंड पोयम जिसका नाम है विंड पोयट जो हैं विंड को हमारी लाइफ में जितने भी डिफिकल्टीज और चालेंजिस होते हैं उनसे कंपेर कर रहे हैं अब जितनी भी चालेंजिस आपकी लाइफ में आएंगे तो वह आपको स्ट्रॉंग बनाने में हेल्प करते हैं ठीक है अगर आप मेंटली बहुत जादा श्रॉंग हो तो आप क्या सोचने लग जाओगे कि सारे चालेंजिस मेरी ही लाइफ में क्य लाइफ में फेस कर रही हैं ऐसा कोई परसन नहीं होगा इस पूरे वर्ल्ड में जिसने चालेंजिस को फेस नहीं गिया होगा चालेंजिस जो होते हैं आपको स्ट्रॉंग बनाते हैं एक बेटर हीमन बिंग बनाने में हेल्प करते हैं तो इसलिए जब भी आपकी लाइफ म सामने अगर आप कुछ भी रख दोगे तो वो क्या करेगी मुड़के वापिस चल देगी फिर आप कुछ रख दोगे फिर वो वापिस चल देगी साइट से तो वो कभी भी हार नहीं मानती है वो चलती ही रहती है अपने खाना ढूनती ही रहती है वो कभी भी यह नहीं सोचते सोचना है कि हमारी लाइफ में ही चालेंजिस क्यों आते हैं ठीक है तो अब यह ब्लू बॉक्स पड़ते हैं सबसे पहले दविंड ब्लोस ट्रॉंग ली एंड कॉसे लॉट ओफ दिस्ट्राक्शन्स अब विंड की हमने बात किया इसके अंदर तो जब हवा चलती है तो बहुत जादा स्ट्रॉंग ली चलती है और बहुत से लॉट ओफ डिस्ट्राक्शन्स को कॉस करती है तो हम उसके साथ फ्रेंड्शिप कैसे करें विंड के साथ तो ए पोयम आपको बताएगी कि आपको डि कि जब भी तुम आओ तो बहुत जादा softly और gently आओ कम softly अभी वो समझा रहे है क्योंकि wind क्या होती है wind जब आती है तो एकदम से बहुत तेजी से wind आती है और बहुत से lot of distractions को कॉस करती है don't break the shatters of the window wind को समझा रहे हैं कि जब तुम आओ तो बहुत softly आओ windows को मत तोड़ो ठीक एकदम से wind आई तो सारे papers भिखर गए तो जब भी तुम आओ wind आओ राम से आओ क्योंकि paper को मत भिखेरो windows को मत तोड़ो don't throw down the books on the shelf अब wind आई उसने क्या किया shelf में जित्ती भी books रखी वी थी उन सब को गिरा दिया तो windows को मत तोड़ो papers को मत भिखेरो और books को मत गिराओ तो ऐसे करके power the wind को समझा रहे है thought. there look what you did you throw them all down to the wing's look who the wind की आइ उन पर wind पर गुस्सा कर रहे है कि देखो तुमने क्या किया windows तोड़ो णोडी, paper को गिरादिया, books को साधी को गिरा तो अब पोईट जो है वो गुस्सा कर रहें, you throw them all down, you tore the pages of the book, tore का मतलब क्या होता है, तुमने देखो क्या किया, तुमने pages को फार दिया है, ठीक है, you brought rain again, तुमने बारिश ला दी है, अब जब देखो, अब जब विंड चलती है, बहुत तेजी से, हवा चलती है, तो अपने साथ पारी चीजों को तोड दिया, इतनी तेज हवा चली, तुमने सब चीजों को तोड फार दिया है, और अब तुम बारिश भी ले आई हो साथ में, you are very clever at poking fun at weaklings, तुम बहुत ज़ादा clever हो, वो विंड को बोलते हैं, कि तुम बहुत ज़ादा clever हो, poking fun का मतलब होता है, making fun of, कि दूम मजाख उडाती हो, weakling का मतलब होता है, जो person weak होते है, उनका तुम मजाख उडाती हो, क्यों बहुत ज़ादा clever हो Frillers Crumbling Houses अब देखो तुम जो weak people हमका मजाख हो उड़ा रही हो जितनी भी crumbling का मतलब क्या होता है something to break तुमने देखो क्या किया तुमने घरों को तोड दिया जो weak घर थे उनको तोड दिया है जितनी भी door थे उनको तोड दिया है Rafters क्या होते हैं वेखेए काफ्टर्स होते हैं कि जैसे स्लोप भर्नने होते हैं लकड़ी को ी तो उनको तुमने तोड़ दिया है क्रंबिलिंग वोट तुमने लकड़ियों को तोड़ दिया जतनी भी सétaisillिंगा उनको उनको तुमने तोड़ दिया है मतलब हमारी लाइफ वगेरा भी खत्रे में आ गई है क्रम्बलिंग हार्ट तो अब उससे क्या हुआ है कि अब विंड हाई अपने साथ बारिश लेकर आई उसने बुक्स गेट दिया सारे उसने पेपर्स को फार दिया जितने भी घर थे डोड़ थें जितने भी हम human beings की जो life सी उन सब को भी हमारी lives को भी खत्रे में ला दिया है The wind got winnowing and crush them all अब winnowing का हमने science method पढ़ा है कि winnowing क्या होता है कि wheat होती है तो उसके जतने भी छिलके वगेरा होते हैं तो वो एक हावा में उड़ जाते हैं तो बच क्या जाता है wheat बच जाती है और उसके छिलके बच जाते हैं तो wheat क्या हो गए strong people हो गए और chill के हो गए weak people तो इसमें मैंने आपको बताया कि हमारी life की जो तरी भी difficulties होती है वो strong और weak people से compare की गई है और इसमें बोला गया है wind god जैसे हम बोलते हैं न अगनी देफता तो ऐसे wind को भी poet god बोल रहे हैं ठीक है wind god बोल रहे हैं जो कि strong और weak people को अलगलग कर रहे हैं ठीक है he would not do what you tell him अब wind क्या है अगर तुम उसे बोलोगे कि तुम wind जो है बहुत softly आओ बहुत gently आओ और वो सुनेगी तो है नहीं मतलब आपकी life में जितने भी challenges difficulties आएंगी अब ऐसा तो है नहीं कि आप उनसे बोलोगे difficulties के कि राम राम से आओ बहुत softly आओ हमें बता कर आओ ऐसा तो possible नहीं है ना जब भी difficulties आती है तो आपके बिना permission कि आपके वो घर में घुज जाती है difficulties ठीक है अगर आप उनको बोलोगे कि दीरे दीरा हो तो वो नहीं सुनेंगे So come let's build strong home So चलो एक मजबूत घर बनाते है Let's join the door family अपने doors को बहुत ही अच्छे से जोड लो, join कर लो Practice to firm the bodies और अपने जो bodies है अपने आपको mentally इतना जादा strong कर लो Make the heart steadfast अपने दिलो को एकदम strong कर लो अपने आपको mentally इतना जादा strong कर लो कि अगर कोई भी difficulties आती है आपकी life में तो आप उसको डटके सामना कर सको वो आपको break न कर सके आप डटके सामना करो और डरो मत Do this and the wind will be friends with us अगर आप ऐसा करते हो आप बहुत strong घर बनाते हो अपने आपको mentally बहुत जादा strong कर लेते हो उन चैलेज़ों को face करते हो आप तो wind क्या होगी difficulties या फिर challenges बोला गया है wind को तो वो आपकी दोस्त भन जाएंगी The wind blows out weak fires और wind क्या करती है जो तरह भी weak people होती है उनको अलग कर देती है जैसे कि विनोईं का example आपको दिया कि wheat की जो छिलिती होते हैं आप उसमें फूक मारोगे तो वो अलग लग हो जाएंगे तो wind क्या करती है सब weak लोगों को अलग कर देती है He makes strong fire, roars and flourish और जितने भी strong लोग होते हैं आतलब wheat, for example wheat जितने भी strong लोग होते हैं वो और जादा grow करते हैं जब wind blow करती है तो जितने भी difficulties challenges आते हैं तो वो सब क्या करते हैं आपको एक better human being बनाते हैं आपको और जादा grow करते हैं आपको और जादा strong बनाते हैं His friendship is good wind के साथ, difficulties, challenges के साथ आपकी friendship बहुत ज़्यादा अच्छी होगी We praise him every day और आप उसको हर रोज आप praise करोगे आप उसको challenges को, difficulties को ठीक हैं, और आपको वो क्या करेगी एक better human being बनाएगी और आपको कभी भी ऐसा नहीं लगेगा आपको उनसे कभी भी डड़ नहीं लगेगा ठीक है, तो poet आपको इस poem के तुरू यही बताना चाहते हैं कि अगर कोई भी challenges, difficulties आती हैं, तो आपको हमेशा डटके खड़ा रहना है ठीक है, अब हमने जो sound of the music में इसका जो chapter है, उसमें जो हमारा अच्छी musician नहीं होती, लेकिन deafness के वज़े से जो उन्होंने challenges face करे हैं अपनी life में उसकी वज़े से वो इतना जादा आगे और इतनी अच्छी musician बन पाई क्योंकि उनकी life में एक challenge आगया था, जिन्होंने जो की Evelyn ने face किया उसको, उसके सामने डटके खड़ी रही और उसके सामने कभी भी हार नहीं माना ठीक है, तो यही wind की जो poem में आपको यही message देती है, कि आपको strongly हमेशा खड़े रहना है accept the challenges of the life and make the best of your life ठीक है, तो यहाँ पे होती है यह poem खतम next video में हम पढ़ेंगे इसके question answers, ठीक है अब इसके poet की और बात कर लेते हैं poet है sabrumanyam bharti, ठीक है जो की यह poem लिखी गई थी Tamil में, ठीक है, यह Tamil poet है, इन्होंने यह Tamil में poem लिखी है और A.K. Ramanjan ने इस poem को translate किया है ठीक है, यह आपर लिखा है translate from the Tamil by A.K. Ramanjan वैसे यह Manjim Bharti ने इस poem को लिखा है ठीक है तो अब यहाँ पर wind की poem फिनिश होती है next में हम करेंगे thinking about the poem, इसके question answers तो I hope आपको इस poem अच्छे से समझ आ गई होगी अब हम मिलेंगे next video में thank you so much and bye bye